आज मैं बनाने वाली हूँ सूजी केक घर पे बहुत आसान तरीके से बनाने वाली हूँ इस केक को। बहुत कम चीज़ों में बनाऊँगी, बिना अवन, बिना दही, कढ़ाई में इस केक को बनाऊँगी। बहुत स्पॉन्जी बनी थी ये केक, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बनाना भी बहुत ही आसान। इस केक को आपने एक बार बना के खा लिया, फिर आप हमेशा इस सूजी केक को बना के रेडी कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले इस केक को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक कप सूजी और सूजी मैंने इस कप से लिया है एक कप। आप कोई भी मेज़रमेंट करने के लिए कप ले सकते हैं, कटोरी या कप या मेजरिंग कप जो भी हो। तो मैंने इससे मेज़रमेंट की है। यहाँ पे मैंने जो सूजी ली है वो बारीक वाली सूजी है, बहुत ही बारीक वाली सूजी। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी ना है तो मिक्सी जार में डाल के एक से दो बार इसे हल्का सा चला लीजिएगा तो ये बारीक हो जाएगी। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा और सूजी लिया है तो लगभग चौथाई कप लिया है तो एक कप और चौथाई कप सूजी ली है, उसमें एक कप भर के हम डालेंगे दूध। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस दूध को सूजी के अंदर। अगर हमें लगेगा कि दूध कम है तो और हम डालेंगे। तो यहाँ पे ना सूजी है ना बहुत ही ज़्यादा मतलब वो सोख करता है अपने अंदर दूध या पानी कुछ भी अगर डालिए आप तो। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है ना दूध और डालने की ज़रूरत है तो जितना हमने सूजी ली है उतना ही हम दूध इसके अंदर डालेंगे। तो यहाँ पे आधा कप दूध और मैंने डाल दिया है। तो सूजी जितना ली थी उससे थोड़ा सा और ज़्यादा हमने डाला इसके अंदर दूध। बस अब इतना ही ज़रूरत थी हमें। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे ढक के कम से कम पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। यहाँ पे 20 मिनट हो चुका है मुझे और ये देख सकते हैं सूजी बहुत ही अच्छे से फूल चुकी है, जैसा हम चाहते थे वैसा ही। और जो इसके अंदर जो भी एक्स्ट्रा दूध था वो सूख चुका है। अब इसे हम चम्मच से अच्छे से मिक्स करेंगे। कोई भी लम्स नहीं रहना चाहिए सूजी के अंदर तो आप इसे अच्छे से मिक्स करिए। यहाँ पे मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे मैदा। तो हमने आधा कप मैदा लिया है, जिस कप से हमने मेज़रमेंट किए सारी चीज़ों का, उसी कप से आधा कप मैदा लेंगे, इसके अंदर डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे ये घोल बहुत ही गाढ़ा लग रहा है तो इसके अंदर दूध और डालने की ज़रूरत है तो हम और दूध डालेंगे। तो यहाँ पे आधा कप और दूध इसके अंदर डाल देते हैं और फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे।
जब भी हम सूजी से केक बना रहे हैं और घोल रेडी कर रहे हैं ना तो बहुत ही गाढ़ा नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा पतला होना ज़रूरी है, तब जाके ये केक बहुत स्पॉन्जी बनेगी। तो यहाँ पे जो घोल हमने रेडी किया है, बस इतना ही गाढ़ा होना चाहिए। अब इसके अंदर हमने डाला है एक कप चीनी, उसी कप से चौथाई कप तेल डालना है इसके अंदर। आप रिफाइंड ऑयल ले सकते हैं या फिर आप इसके अंदर डाल सकते हैं घी, मेल्टेड घी डालिए। मेज़रमेंट मैंने उसी कप से की है। एक कप से थोड़ा सा कम चीनी लिया है और चौथाई कप मैंने इसके अंदर डाला है तेल। अब इसके अंदर डालेंगे बेकिंग पाउडर। तो दो चम्मच भर के हमने बेकिंग पाउडर डाला है। बेकिंग पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ करते हैं। और उसी चम्मच से चौथाई चम्मच हमने इसके अंदर डाला है बेकिंग सोडा। बेकिंग पाउडर अलग चीज़ होता है और बेकिंग सोडा अलग चीज़। तो बेकिंग पाउडर जब भी आप यूज़ कर रहे हैं थोड़ा ज़्यादा मात्रा में करिए, और बेकिंग सोडा अगर यूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा सा कम मात्रा में करिए। दोनों चीज़ें हमने इसके अंदर डाली है। दो कप मैदा और सूजी मिला के दो कप मैंने लिया है, इसलिए मैंने इसके अंदर दो चम्मच बेकिंग पाउडर डाला है। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे वनीला एसेंस। तो वनीला एसेंस कम से कम पंद्रह से बीस बूंद इसके अंदर हमें डालना है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारा घोल बढ़िया से रेडी हो चुका है। अब ढक के बस पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ देते हैं। बस पाँच मिनट हो चुका है, अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर हम देख लेते हैं ये। तो ये हमारा बढ़िया सा रेडी हो चुका है। यहाँ पे हमने लिया है केक टिन। ये मेरा बहुत पुराना वाला केक टिन है, जिससे मैंने बहुत पहले से, बहुत पहले से इसमें केक बना रही हूँ। अब इसके अंदर हम तेल लगाएँगे अच्छे से, केक टिन को रेडी करेंगे। अगर आपके पास बटर पेपर है तो ठीक है, वरना इसी तरीके से केक टिन को रेडी कर सकते हैं। तो तेल अच्छे से लगाने के बाद आप इस पे मैदा डाल दीजिए और इस तरीके से आप रेडी कर लीजिए। अब हम इसके अंदर जो घोल हमने रेडी की है वो डालेंगे। देख सकते हैं क्योंकि ये सूजी का घोल मैंने रेडी किया था, सूजी से बना रही हूँ तो थोड़ा सा पतला होना चाहिए। तो इस तरीके से मैंने घोल को डाल दिया है केक टिन के अंदर। ये हमारा रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने कढ़ाई को चूल्हे पे पहले से रख दिया था प्री हीट होने के लिए मीडियम हीट पे, और यहाँ पे एक रिंग डाल दिया इसके अंदर, जो चूल्हे के अंदर का होता है वो रिंग है, क्योंकि कढ़ाई का ऊंचाई बहुत ज़्यादा नहीं है तो मैंने थोड़ा सा छोटा सा डाला है, इसलिए आप चाहे तो कटोरी या फिर कोई छोटा सा जो प्लेट होता है वो भी रख सकते हैं। और इसे ढक्कन लगा के मीडियम हीट पे 10 मिनट तक पहले पकाएँगे और फिर इसका हीट लो करेंगे और उसके बाद कम से कम 30 से 35 मिनट इस केक को हम पकाएँगे, तब जाके हमारा केक रेडी होगा।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 40 मिनट से ज़्यादा ही हो गया है। मैंने घड़ी पे टाइम देख लिया था और ये हमारा केक कितना बढ़िया से फूल के रेडी हो चुका है। हम चेक कर लेंगे, कोई भी क्रैक्स नहीं आया इसके अंदर, बहुत अच्छे से फूला है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिख रहा है ये, बहुत स्पॉन्जी दिख रहा है। कैमरे पे थोड़ा सा अच्छा उतना नहीं दिख रहा होगा जितना ये सामने से दिख रहा है। और मैंने यहाँ पे दो तीन बार चेक किया और ये बहुत ही अच्छे से पक चुका है। आप देख सकते हैं जो हमारा चाकू उसमें कुछ भी नहीं लग रहा है, मतलब ये केक बहुत अच्छे से फूला है, बहुत अच्छे से बन के रेडी हुआ है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है क्योंकि वनीला एसेंस इसके अंदर डाला है हमने। और ये देख सकते हैं किनारा भी छोड़ दिया है। अब इसे हम ना थोड़ी देर ढक के ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये जो केक है ना ये ज़्यादा ड्राई ड्राई ना हो। यहाँ पे थोड़ी देर ठंडा होने के बाद मैंने निकाल लिया है और ये ठंडा हो चुका है, हल्का सा गर्म है, मतलब बहुत ही लाइट गर्म है। और ये देख सकते हैं ये कितना बढ़िया दिख रहा है, कितना जालीदार बना है ये, क्रैक्स भी नहीं आए इसके अंदर और बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिख रहा है सामने से, क्योंकि ये सूजी केक है तो ये बहुत ही ब्राउन नहीं हो पाता है, थोड़ा सा उजला ही दिखता है ये। तो ये नीचे से भी बहुत ही अच्छे से निकल चुका है। काटने से पता चल रहा है कि ये केक बहुत ही स्पॉन्जी बना है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। देखिए अंदर से कितना जालीदार है ये केक। तो इस तरीके से सूजी केक आप घर में बहुत ही कम सामान से बना के रेडी कर सकते हैं। बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी, मुझे पूरी उम्मीद है आप सभी को पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए।